आपको परदा है कि हमारे बच्छों के तरकी होना बहुत जरूरी है चाहे वो पुल्मी तरकी हो चाहे वो जिस्मानी तरकी तो आएए हम दिन और रात के लेसन प्लान में कौन-कौन से एहम मुद्ध पर रोज़ता है तो आए हम देखते हैं कि हमने दिन और रात के लेसन प्लान में कौन-कौन से एहम मुद्ध और एहम उकात पर रोश्णी डालिये तो इसमें सबसे पहले जो नहीं तरकी की देश बच्चे सीखेंगे कि उनकी इलमी तरकी होगी मस्तनत तरकी मस्तनत तरकी यानि कि अथेंटिंटिंग लगें मतलब वह आँस-पास के रोजमर्र में जो चीज़े यूज करते हैं उस चीज़े जादा सीखेंगे और तामीरी तरकी होती है वह बच्चे जब पढ़ेंगे यह लेसं पान तो सभी पढ़कर और समझकर ही नहीं रखेंगे बलकि उसको अपनी रोजमर्र की जिज़ेंगी में उसका यूज भी करेंगे तो सबसे पहले इसमें बच्चे सीखेंगे कि दिन और रात का रिष्टा क्या होता है तीन और रात कैसे होते हैं जमीन और सूरज का रिष्टा क्या होता है, जमीन और सूरज की गर्दिश के वज़े से हमारी दुनिया में क्या-क्या चीजे होती है, क्या-क्या बद्राव आते हैं हमारी जिनकी में और जमीन की गर्दिश की वज़े से जो जमीन सुरज का चक्र लगाती है इसकी वज़े से सिर्फ दिन और रात ही नहीं होते हैं बलकि मौसम पे भी अधर पड़ता है, मौसम भी बदरते हैं शुक्रिया